जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम ba 2nd semester का चैप्टर फर्स्ट देखेंगे Political Science का, जिसमें हमें पढ़ना है राजनीति विज्ञान की परिभाषा, क्षेत्र एवं उसकी प्रकृति क्या होती है इसके विषय में। यह हमारा फर्स्ट चैप्टर है जिसको हम अच्छे से आपको बताएंगे। इसके पहले हमने सिलेबस डिस्कस कर दिया है। अगर आपने सिलेबस ना देखा हो तो आप चैनल पर विजिट कीजिए, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी ba 2nd semester political science classes के नाम से। वहाँ पर सिलेबस और सभी classes आपको ba 2nd semester political science की उपलब्ध हो जाएंगी। साथ ही साथ आप उस PDF को अर्थात उस सिलेबस को आप अगर रिटर्न फॉर्म में चाहते हैं, PDF फॉर्म में चाहते हैं तो हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहां पर सिलेबस अपलोडेड है। साथ ही साथ यह सभी जो classes कराई जा रही हैं आपके चैप्टर वाइज जो भी कराई जाएंगी सभी आपको वहां पर notes अवेलेबल कराई जाएंगी। तो चलिए देखते हैं राजनीति विज्ञान। हमारा यह जो 2nd semester है इसमें हमें पढ़ना है। तो राजनीति विज्ञान आखिर होता क्या है, राजनीति शब्द कहाँ से आया है, उसका सबसे पहले अर्थ देखेंगे, फिर परिभाषा देखेंगे, फिर उसके क्षेत्र देखेंगे अर्थात उसके विषय क्षेत्र क्या है कि हमें परिभाषा हमारे राजनीतिक विज्ञान में हमें पढ़ना क्या होता है, उसके विषय क्षेत्र क्या है उसको पढ़ेंगे, फिर उसकी प्रकृति को पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले राजनीति विज्ञान, राजनीति शास्त्र को हम देखते हैं। राजनीति शास्त्र अथवा राजनीति विज्ञान का जन्म जो है वह राजनीति शब्द से हुआ। राजनीति शास्त्र जो है या फिर राजनीति विज्ञान जो है वह उसका जन्म किस शब्द से हुआ, वह हुआ राजनीति से। राजनीति का पर्यायवाची अंग्रेजी में पॉलिटिक्स होता है और यूनानी भाषा में पोलिस शब्द से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, नगर राज्य। जो हमारा राजनीति विज्ञान है वह राजनीति शब्द से बना हुआ है और राजनीति का अगर हम अंग्रेजी में पर्यायवाची देखें तो वह होता है पॉलिटिक्स और यूनानी भाषा में देखें तो वह होता है पोलिस। और सबका अर्थ क्या होता है, एक प्रकार से नगर या राज्य। गार्नर जी ने भी कहा है कि राजनीति शास्त्र जो है वो राज्य से आरंभ होता है और राज्य पर ही समाप्त हो जाता है। तो राजनीति विज्ञान एक प्रकार से जो उत्पन्न हुआ है जिस शब्द से, उसका अर्थ क्या है, नगर या राज्य। आगे हम राजनीति विज्ञान की, राजनीति शास्त्र की परिभाषाओं को देखेंगे जो कि अलग-अलग विद्वानों के द्वारा दी गई हैं। सबसे पहले हम ब्लंटसली के शब्दों में देखेंगे। राजनीति शास्त्र वह विज्ञान है जो राज्य से संबंधित है और जो राज्य की मूलभूत स्थितियों, उनकी तात्विक प्रकृति, विविध स्वरूपों तथा विकास को समझने तथा ग्रहण करने का प्रयास करता है। जो भी राजनीति विज्ञान का इन्होंने एक प्रकार से परिभाषा दी है उसमें बताया है कि जो राजनीति विज्ञान है वह ऐसा विज्ञान है जो राज्य से संबंध रखता है, अर्थात राज्य की मूलभूत स्थितियों को बताता है, उनसे तात्विक प्रकृति क्या है, उनके विविध स्वरूप क्या हैं तथा उसके विकास किस प्रकार से हुआ, इन सभी चीज़ों का अध्ययन करना ही राजनीति शास्त्र के अंतर्गत आता है। गार्नर ने क्या कहा है, राजनीति विज्ञान का अध्ययन जो है वह आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है। यह हमने आपको पहले ही बताया है कि गार्नर महोदय का यह जो आपका परिभाषा है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन्होंने कहा है राजनीति शास्त्र जो है उसका अध्ययन राज्य से शुरू होता है और राज्य पे ही खत्म हो जाता है। सीले ने क्या कहा है, सीले महोदय जी ने कहा है राजनीति शास्त्र ठीक उसी प्रकार शासन से संबंधित है जिस प्रकार अर्थशास्त्र संपत्ति से संबंधित है, जीव विज्ञान जीवों से संबंधित है और बीजगणित अंकों से संबंधित है तथा रेखा गणित विस्तार एवं परिभाषा से संबंधित है। इसी प्रकार राजनीति शास्त्र जो है वह राजनीति से संबंधित है, अर्थात राज्य से संबंधित है, क्योंकि आपको शुरुआत में ही हमने बताया राजनीति शब्द का जो उद्भव हुआ है, राजनीति विज्ञान का जो उद्भव हुआ है वह राजनीति शब्द से हुआ है और उसका अंग्रेजी में पर्यायवाची होता है पॉलिटिक्स और यूनान में होता है पोलिस, और सबका अर्थ क्या होता है, राज्य या नगर। तो हम इन लोगों के द्वारा परिभाषा देख लिए। अब हम लीकाक शब्दों में देखेंगे। लीकाक जी ने कहा है राजनीति शास्त्र जो है वह सरकार से संबंधित अध्ययन है। जकारिया क्या कहते हैं, राजनीति शास्त्र व्यवस्थित रूप में उन आधारभूत सिद्धांतों का निरूपण करता है जिनके अनुसार राज्य का संगठन होता है तथा उसकी प्रभुसत्ता का प्रयोग किया जाता है। अलग-अलग विद्वानों के द्वारा परिभाषा को हम इसलिए पढ़ते हैं जिससे उनके दृष्टिकोण से हमें उस टॉपिक को प-, देखने को मिलता है और अलग-अलग दृष्टिकोणों से जब हम किसी टॉपिक को देखेंगे तो वह हर एक प्रकार से हमें समझ में आ जाएगा। आगे हम देखेंगे गैटिल जी क्या कहते हैं। गैटिल महोदय कहते हैं कि राजनीति शास्त्र राज्य का विज्ञान कहा जा सकता है और यह राज्य का भूत, वर्तमान और भविष्य की राजनीतिक संस्थाओं, राजनीतिक सिद्धांतों का अध्ययन है। आप बहुत अच्छे तरीके से सभी बातें समझ रहे होंगे। जो भी बातें ना समझ में आए, जो भी परिभाषा ना समझ में आए, जो भी कथन समझ में ना आए, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। पॉल जेनेट क्या कहते हैं, राजनीति शास्त्र समाजशास्त्र का वह भाग है जिसमें राज्य के आधारों तथा शासन के सिद्धांतों की समीक्षा की जाती है। अगर हम इन परिभाषाओं के विश्लेषण से देखें, स्पष्ट क्या होता है कि अधिकांश विज्ञान दो हैं वह राजनीति शास्त्र को एक विज्ञान के रूप में लेते हैं। अधिकांश विद्वानों ने आपने परिभाषा में देखा होगा कि राजनीति शास्त्र को एक विज्ञान मानते हैं। सभी विचारक यह भी स्वीकार करते हैं यह राज्य का अध्ययन करता है, इसमें राज्य के स्वरूप, उत्पत्ति, प्रकार, संगठन, उद्देश्य एवं कार्य आदि आ जाते हैं। मतलब राज्य का स्वरूप कैसा है, राज्य की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, राज्य कितने प्रकार के होते हैं, राज्यों में संगठन कितने होते हैं, राज्यों के उद्देश्य क्या होते हैं, राज्य के कार्य क्या होते हैं, ये सभी आ जाते हैं किसमें, राजनीति विज्ञान में आ जाते हैं। और राजनीति को विज्ञान मानने वाले विद्वानों की संख्या अधिक है। हमने राजनीति विज्ञान का अर्थ समझ लिया, राजनीति विज्ञान की एक प्रकार से परिभाषा देख ली। अब हम देखेंगे राजनीति शास्त्र का, राजनीति विज्ञान का क्षेत्र क्या है, अर्थात राजनीति शास्त्र के क्षेत्र से क्या अभिप्राय है, इस विषय के अंतर्गत किन किन विषयों का अध्ययन करना है, यह हमारा क्षेत्र का मतलब हो जाता है। राजनीति शास्त्र का क्षेत्र का मतलब क्या है कि राजनीति शास्त्र विषय जो है इसके अंतर्गत हमें किन विषयों का अध्ययन करना है, यह हम क्षेत्र में जानेंगे। राजनीति शास्त्र का अध्ययन जो है विषय एक प्रकार से राज्य हो जाता है और राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में संबंध में तीन प्रकार की निश्चित विचारधाराएं हैं, मतलब तीन विचारधाराएं राजनीति शास्त्र के क्षेत्र के विषय में होती हैं। पहली विचारधारा कौन सी है? पहली विचारधारा है राजनीति शास्त्र केवल राज्य का अध्ययन करता है। दूसरी विचारधारा है राजनीति शास्त्र केवल सरकार का अध्ययन करता है। और तीसरी विचारधारा है राजनीति शास्त्र राज्य और सरकार दोनों से संबंधित है। पहली विचारधारा में देखिए केवल राज्य का अध्ययन करता है लोग कहते हैं, तो प्रथम विचारधारा राज्य को ही राजनीति शास्त्र का अध्ययन विषय मानती है। राज्य ही राजनीति शास्त्र का प्रतिपाद्य विषय है और इसका सरकार या शासन के अध्ययन से कोई संबंध नहीं है। इसके जो स्वीकार करता है, मतलब इस विचारधारा को मानने वाले हैं ब्लंटसली, गार्नर, गैटिल आदि सभी विचारक हैं। अर्थात जो पहली विचारधारा है इसमें लोग मानते हैं कि राजनीति शास्त्र जो है उसका एक मात्र विषय क्षेत्र है, वह है राज्य। इसमें सरकार या शासन का कोई भी अध्ययन हमें नहीं करना पड़ता है। दूसरी विचारधारा है, दूसरे में है कि लोग सरकार का अध्ययन करते हैं। दूसरी विचारधारा के अनुसार राजनीति शास्त्र का अध्ययन विषय सरकार है। लीकाक और सीले जैसे लेखक इस मत को स्वीकार करते हैं और लीकाक ने कहा भी है कि राजनीति शास्त्र मुख्यतः सरकार संबंधी शास्त्र है। तीसरी विचारधारा है जिसमें राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन लोग मानते हैं। तो तीसरी विचारधारा के अनुसार राज्य एवं सरकार दोनों का ही अध्ययन राजनीति शास्त्र का अध्ययन विषय है। यह विचारधारा ही सत्य के अधिक निकट है। राज्य की क्रियात्मक अभिव्यक्ति के लिए सरकार और सरकार के अस्तित्व के लिए राज्य की कल्पना अनिवार्य है। अगर हम राज्य को पढ़ रहे हैं तो राज्य को चलाने वाले सरकार के विषय में भी हमें पढ़ना होगा। सरकार को चलाना है तो राज्य से संबंधित सभी बातों को हमें पढ़ना होगा। इस प्रकार राज्य नीति शास्त्र जो है उसमें हमें राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन करना होता है। राज्य का अध्ययन बिना सरकार और सरकार का अध्ययन बिना राज्य के पूरा नहीं होता, इसलिए राज्य और सरकार दोनों ही राजनीति शास्त्र के अध्ययन विषय हैं और राज्य की क्रियात्मक अभिव्यक्ति के लिए सरकार और सरकार के अस्तित्व के लिए राज्य की कल्पना करना बहुत ही अनिवार्य है। और इसलिए ही राज्य और सरकार दोनों ही राजनीति शास्त्र के अध्ययन में आते हैं। पॉल जेनेट ने कहा है, राजनीति शास्त्र समाजशास्त्र का वह भाग है जिसमें राज्य के आधारों और शासन के सिद्धांतों पर विचार किया गया है। अभी तक हम लोगों ने क्या जाना कि जो हमारा राजनीति शास्त्र है उसमें तीन विचारधारा के लोग होते हैं। पहला मानते हैं कि राज्य का ही अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है, दूसरा है सरकार का अध्ययन किया जाता है, तीसरा राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन किया जाता है राजनीति शास्त्र के अंतर्गत। और इन तीनों विचारधाराओं को छोड़कर कुछ एक ऐसे भी आपके क्षेत्र हैं जिसका अध्ययन राजनीति शास्त्र में किया जाता है। राजनीति शास्त्र राज्य और सरकार का विज्ञान होने के साथ साथ मूलतः अन्य सामाजिक शास्त्रों की तरह मानव का अध्ययन करता है। हम मानव तत्वों की उपेक्षा नहीं कर सकते क्योंकि राज्य और राजनीतिक संस्थाएं मनुष्य के लिए ही हैं। सामाजिक मनुष्य की राजनीतिक क्रियाएं ही राजनीति शास्त्र का विषय हैं। अर्थात एक राज्य में मानव की क्या क्रियाएं हैं उनके विषय में भी हम राजनीति शास्त्र में पढ़ते हैं। अब जैसे पढ़ लीजिए आप, उसमें पढ़ते हैं व्यक्तियों की स्वतंत्रता। हर चीज़ जो बनता है व्यक्ति के लिए ही बनता है, लोग के लिए बनता है। राज्य में जनता के लिए ही तो शासन होता है। तो राज्य में राज्य का अध्ययन करेंगे, राज्य को चलाने वाले सरकार का अध्ययन करेंगे और सरकार को बनाने वाली जनता का भी अध्ययन करेंगे, क्योंकि जो भी कार्य हो रहा है जनता के ही निरपेक्ष में किया जा रहा है। इन्हीं के नियमन के लिए राज्य तथा सरकार का जन्म हुआ है और इन्हीं की अभिव्यक्ति राज्य और सरकार में होती है। इस प्रकार राजनीति शास्त्र के अध्ययन क्षेत्र में मनुष्य, राज्य व सरकार तीनों ही आ जाते हैं। साथ ही विज्ञान के विकास ने तथा बढ़ती अंतर्राष्ट्रीयता ने विचार ने राज्यों के संबंध में क्षेत्र के नए युग का सूत्रपात किया हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी आज राजनीति शास्त्र का एक महत्वपूर्ण अध्ययन बन जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध आईआर इंटरनेशनल रिलेशन जो है वह भी राजनीति शास्त्र का एक महत्वपूर्ण विषय क्षेत्र बन गया है अध्ययन के लिए, जो कि आपके लगभग आप पहुंचेंगे जब सिक्स सेमेस्टर में तो आपको आईआर पढ़ना होगा, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पढ़नी होगी, इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ना होगा आपको सिक्स सेमेस्टर में। आगे हम जानेंगे राजनीति शास्त्र की प्रकृति कैसी है। राजनीति शास्त्र का क्षेत्र जान लिए हम, राजनीति शास्त्र होता क्या है, उसकी उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, कहाँ से हुई है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने पढ़ लिया। तो वीडियो अवश्य लाइक कर दिया करिए, जो भी पूछना ना हो आपको इस लेक्चर में समझ में ना आया हो वह कमेंट में आप पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं राजनीति शास्त्र की प्रकृति कैसी होती है। प्रत्येक विषय की अपनी अपनी प्रकृति स्वरूप या स्वभाव होता है, जिसके आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि वह विज्ञान है या कला है या दोनों है। राजनीति शास्त्र की प्रकृति के संबंध में इसकी परिभाषा व क्षेत्र की तरह ही बहुत मतभेद है। जिस प्रकार परिभाषा में विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, क्षेत्र में अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, उसी प्रकार इसकी प्रकृति में भी लोगों के, विद्वानों के अलग-अलग मत हैं। एक और ऐसे महान विचारक हुए जो राजनीति शास्त्र को पूर्ण तथा सर्वोच्च विज्ञान मानते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम जानें तो अरस्तु, जिसे प्रोफेसर मैक्सी ने पहला राजनीति शास्त्री कहा है, उन्होंने राजनीति शास्त्र को सर्वोच्च विज्ञान माना है। अरस्तु ने क्या कहा है, जो राजनीति शास्त्र है वह सर्वोच्च विज्ञान है, मतलब जितने भी विज्ञान हैं उसमें सबसे अच्छा विज्ञान, सर्वोच्च विज्ञान कौन सा है, राजनीति शास्त्र है। ऐसा किसने कहा, अरस्तु ने। अरस्तु के विचारों का समर्थन कौन-कौन करते हैं, Botha, Hobbes, Montesquieu, Sidgwick, Bryce, Bluntschli, Willoughby, Jellinek, Laski आदि। इन सभी ने किसका समर्थन किया है, इस विचारधारा का, जो अरस्तु ने बताया है कि राजनीति शास्त्र विज्ञानों में सर्वोच्च विज्ञान है। हाल्ट जनडॉर्फ कहते हैं कि ज्ञान के क्षेत्र में जो महान वृद्धि हुई है उसे देखते हुए यह अस्वीकार करना असंभव है कि राज्य से संबंधित सभी अनुभवों, अवस्थाओं और ज्ञान को राजनीति विज्ञान के अंतर्गत लाया जा सकता है। और दूसरी तरफ कैसे विचारधारा के लोग हैं, दूसरी तरफ कुछ ऐसे विचारक हैं जो राजनीति शास्त्र को विज्ञान मानने के लिए तैयार ही नहीं है। इन विचारकों में बकिल, मेटलैंड, कॉम्टे, बर्क आदि प्रमुख हैं। मेटलैंड का कहना है कि जब मैं राजनीति विज्ञान शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा प्रश्नों को देखता हूँ तो मुझे प्रश्नों के लिए नहीं वरन शीर्षक के प्रति खेद होता है। उनका कहना है कि जो राजनीति विज्ञान है यह ना तो विज्ञान है और ना ही एक प्रकार से कला है। वह कहते हैं कि राजनीति का विज्ञान होना तो दूर, वह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। बर्क का कहना है कि जिस प्रकार हम सौंदर्य शास्त्र को विज्ञान की संज्ञा नहीं दे सकते, उसी प्रकार राजनीति शास्त्र को भी विज्ञान नहीं कहा जा सकता है। ऐसे अलग-अलग विचार प्रकृति के क्षेत्र में भी लोगों के हैं। राजनीति शास्त्र की प्रकृति के संबंध में विद्वानों में मतभेद है, जैसा कि गिलक्राइस्ट ने लिखा भी है कि राजनीति शास्त्र के विश्व स्तरीय महान लेखक अरस्तु ने राजनीति शास्त्र को सर्वोच्च विज्ञान कहा हुआ है, परंतु आधुनिक अनेक विचारक राजनीति शास्त्र को विज्ञान का नाम देना भी पसंद नहीं करते हैं। यह सभी बातें हमने जान ली, तो हम देखेंगे राजनीति शास्त्र विज्ञान नहीं है, अर्थात राजनीति शास्त्र की वैज्ञानिकता के विरुद्ध तर्क। मतलब जो विद्वान राजनीति शास्त्र को विज्ञान नहीं मानते हैं वह क्या तर्क देते हैं राजनीति शास्त्र को विज्ञान न मानने की। वह कहते हैं, पहला उसमें वह तर्क देते हैं, पहला कारण बताते हैं कि मानव स्वभाव की परिवर्तनशीलता, मानव स्वभाव की जो परिवर्तनशीलता है यह दर्शाती है कि राजनीति शास्त्र को विज्ञान नहीं कहा जा सकता। कैसे दर्शाती है? राजनीति शास्त्र का अध्ययन विषय मनुष्य है, पदार्थ नहीं। मानव स्वभाव बड़ा ही विचित्र है और उसके विषय में एकरूपता, निश्चितता तथा क्रमबद्धता नहीं होती है। अर्थात मनुष्य का जो एक प्रकार से व्यवहार है, उसका बिहेवियर है, वह बदलता रहता है और हर एक मनुष्य का अलग-अलग सोच होती है, तो हर एक के लिए कोई भी नीति लागू की जाएगी वह समान नहीं होगी। मनुष्य के साथ सब प्रकार के कारण सदा समान परिणामों को जन्म नहीं देते हैं। मतलब अलग-अलग प्रकार के कारण जो हैं, एक प्रकार का कारण अलग-अलग व्यक्तियों के साथ एक परिणाम नहीं देगा। अर्थात अलग-अलग व्यक्ति के साथ अगर कोई आप एक कारण लगाएंगे तो अलग-अलग परिणाम आपको देखने को मिलेगा और ना ही एक परिणाम सदा समान कारणों का फल होते हैं। इसलिए हम निश्चित नियम तथा निष्कर्ष नहीं निकाल सकते। मानवीय कार्यों के आधार पर किसी विज्ञान का निर्माण असंभव है। यह पहला तर्क वह देते हैं। दूसरा तर्क देते हैं सर्वमान्य तथ्यों का अभाव। राजनीति शास्त्र को इसलिए भी विज्ञान नहीं माना जाता क्योंकि इसमें विभिन्न तथ्यों पर एक मत नहीं हो सकते। मतलब कोई भी एक मत हो, मान लीजिए अभी राजनीति विज्ञान के बारे में आपने देखा तो विभिन्न विद्वानों में मतभेद है। कुछ उसको राज्य के अध्ययन का क्षेत्र मानते हैं, कुछ सरकार के और कुछ राज्य और सरकार दोनों के अध्ययन क्षेत्र मानते हैं। तो इस प्रकार लोगों का मानना है, जो विद्वान कहते हैं कि यह विज्ञान नहीं है, वह मानते हैं कि इसमें कोई भी तर्क हो, कोई भी तथ्य हो, उस पर कभी भी लोग एकमत नहीं हो सकते हैं। प्रजातंत्र व समाजवाद को भी कुछ अच्छा मानते हैं, कुछ नहीं। मतलब कुछ लोग प्रजातंत्र को अच्छा मानते हैं, कुछ लोग समाजवाद को अच्छा मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं। साम्यवाद कुछ के लिए धर्म है, कुछ उसे शत्रु मानते हैं। इस प्रकार सरकारों के स्वरूप, प्रशासन पद्धतियाँ, राज्य के स्वरूप और सभी विषयों पर अलग-अलग मत हैं। यहाँ हम भौतिक विज्ञानों की तरह एकमत नहीं हो सकते हैं। भौतिक विज्ञान में जैसे कोई भी आपको एक सिद्धांत दे दिया गया वह हमेशा सही रहेगा, तो ऐसा इस राजनीति विज्ञान में नहीं है, ऐसा विद्वान कहते हैं। तीसरा कारण यह बताते हैं कार्य और कारण में निश्चित संबंध का अभाव। राजनीति शास्त्र की मूल घटनाएं अत्यंत जटिल प्रकृति की होती हैं तथा उनमें विभिन्नता होती है, इसलिए हम कार्यकरण में संबंध बतलाने में असमर्थ रहते हैं, जो विज्ञान की मूल आधार है। राजनीति शास्त्र की घटनाएं अनिश्चित भी होती हैं तथा उनके अनेक कारण रहते हैं। ये वैज्ञानिक घटनाओं की तरह एक रूप और सरल नहीं होती हैं। इन पर भाव भावनाओं, संवेगों तथा विचारों का भी प्रभाव पड़ता है, इसलिए इनका वैज्ञानिक विवेचन कठिन है। यह सभी जो आपका बताया जा रहा है, इन सभी चीज़ों का notes आपको TELEGRAM चैनल पर हमारे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां से आप TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप TELEGRAM पर सर्च करेंगे Unique Gyan चैनल के नाम से, वहां पर आपको यह चैनल मिल जाएगा। चौथा तर्क क्या देते हैं, वैज्ञानिक विधियां राजनीति शास्त्र में संभव नहीं। राजनीति शास्त्र में वैज्ञानिक विधियों के प्रयोग में कठिनाई होती है और यहाँ परीक्षण तथा प्रयोग संभव नहीं होता है। यहाँ ना तो हम मनमानी घटनाएं उत्पन्न कर सकते हैं और न परिस्थितियों पर हमारा अधिकार होता है।
अर्थात कभी भी हम अपने मन का एक घटना जो है वह उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, क्योंकि परिस्थितियों के अनुसार अलग-अलग परिस्थितियों में वही एक कार्य हम अलग-अलग परिस्थिति में करेंगे तो वह हमें अलग-अलग परिणाम देगा, इसलिए हम उसके लिए कोई भी निश्चित परिणाम नहीं मान सकते हैं। शुरू किया गया प्रयोग नई परिस्थितियों में व्यर्थ हो जाता है और यदि हम प्रयोग का प्रयत्न भी करते हैं तब प्राप्त परिणाम ना तो निश्चित ही होते हैं और ना ही शीघ्रता से प्राप्त होते हैं। पांचवा और अंतिम तर्क देते हैं कि भविष्यवाणी की क्षमता का अभाव। राजनीति शास्त्र के विज्ञान होने में एक आपत्ति यह है कि इसके निष्कर्ष एवं नियम शुद्ध तथा शाश्वत नहीं होते, साथ ही हम कोई निश्चित भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं। यह उन्होंने तर्क दे दिया आपके विज्ञान न मानने का। अब जो राजनीति शास्त्र को विज्ञान मानते हैं वह क्या तर्क देते हैं? वह कहते हैं राजनीति राजनीति शास्त्र को विज्ञान न मानने के तर्क सही नहीं है। वास्तव में राजनीति शास्त्र जो है वह एक विज्ञान है, वह राज्य और सरकार का क्रमबद्ध अध्ययन करता है तथा इसके अध्ययन की वैज्ञानिक पद्धतियां भी हैं, लेकिन यह प्राकृतिक विज्ञान न होकर यह एक सामाजिक विज्ञान है। अरस्तु इसे क्या कहते हैं? सर्वोच्च विज्ञान, the master science in the highest sense. यह बात आपको तीन बार इस लेक्चर में ही बता दी गई, तो समझिए यह बात कितनी इंपॉर्टेंट होगी। इसको आप अवश्य याद करें। आपके जब भी आए पेपर में यह प्रश्न राजनीति विज्ञान से आप क्या समझते हैं, यह राजनीति विज्ञान विज्ञान है या नहीं, तर्क दीजिए। राजनीति विज्ञान को कला कहने वाले क्या तर्क देते हैं, इन सभी में आप यह चीज़ लिख सकते हैं कि अरस्तु जी ने क्या कहा था, the master science in the highest sense. विज्ञानों में सर्वोच्च विज्ञान जो है राजनीति विज्ञान है। इसका जो समर्थन करने वाले हैं पहले ही हमने आपको बताया, बोदा, हॉब्स, सिजविक, ये सभी हैं जो कि हमने आपको बताया। जो इसे विज्ञान नहीं मानते उन्होंने विज्ञान का ठीक अर्थ नहीं लगाया है। ऐसा कौन कहते हैं? जो विज्ञान मानते हैं वह कहते हैं कि जो विज्ञान नहीं मानते, जो विज्ञान को कला मानते हैं, वह एक प्रकार से विज्ञान का ठीक अर्थ नहीं जानते हैं। विज्ञान किसी विषय का क्रमबद्ध ज्ञान है जो वैज्ञानिक पद्धतियों से प्राप्त किया गया हो। सुसंगठित, सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं जो प्रयोगों और प्रेक्षणों पर आधारित है। यह आपने परिभाषा पढ़ी होगी। क्रमबद्ध ज्ञान को, किसी चीज़ के क्रमबद्ध ज्ञान को हम विज्ञान कहते हैं, ऐसा विद्वान भी कहते हैं। प्रोफेसर हांसा के अनुसार पूर्णतया शुद्ध, पर्याप्त और सादा रूप में विज्ञान की परिभाषा क्रमबद्ध, सुसंगठित व क्रमबद्ध ज्ञान के रूप में की जाती है। अर्थात सुसंगठित, सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। और इसी आधार पर विद्वानों ने राजनीति विज्ञान को विज्ञान माना है। इसे विज्ञान मानने के लिए उन्होंने कारण भी दिए हैं और यह कारण जानकर हम इस लेक्चर को करेंगे एंड। यहाँ पर हमारा चैप्टर हो जाएगा समाप्त। अगला चैप्टर आपका जल्द ही आएगा। चैनल पर बने रहिए, वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। जो भी प्रश्न आपको ना समझ में आए, जो भी तथ्य आपको, जो भी टॉपिक आपको ना समझ में आए, कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं विज्ञान मानने वाले विद्वान क्या तर्क देते हैं। वह कहते हैं कि राजनीति शास्त्र का ज्ञान क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित है। अगेन हमने आपको परिभाषा विज्ञान की बताई थी, हमने नहीं, इन विद्वानों ने उसी परिभाषा को एक निश्चित मानकर उसी के आधार पर अपना तर्क दिया हुआ है कि राजनीति शास्त्र का विज्ञान क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित है। कैसे? राजनीति राज्य और सरकार का क्रमबद्ध अध्ययन करता है और इसकी अपनी विषय सामग्री है और क्षेत्र जिसमें यह तथ्यों का संग्रह करता है, उनको क्रमबद्ध ढंग से संबंधित करता है तथा उनके आधार पर सिद्धांतों और नियमों का सामान्यीकरण भी करता है। दूसरा है वैज्ञानिक पद्धतियों द्वारा अध्ययन। राजनीति शास्त्र के अध्ययन की निश्चित वैज्ञानिक पद्धतियां हैं। यहाँ हम तथ्यों का पर्यवेक्षण द्वारा पता लगाते हैं और साथ ही प्रयोग भी करते हैं। सारा संसार हमारी प्रयोगशाला है तथा प्रत्येक नया कानून, नीति और कार्य एक प्रयोग है। जो भी नीति नया कानून बनता है उसका हम प्रयोग करते हैं और प्रयोगशाला हमारी पूरी संसार है। प्रजातंत्र, समाजवाद, संयुक्त राष्ट्र संघ सब इसके प्रयोग हैं। यदि ये सफल हैं तब इन्हें चलाते हैं, अन्यथा त्याग देते हैं। साथ ही हम ऐतिहासिक तुलनात्मक पद्धतियों को भी अपनाते हैं। दूसरी लाइन हमने आपको विज्ञान की परिभाषा में बताया था जो प्रयोगों एवं प्रेक्षणों पर आधारित है। अर्थात देखिए राजनीति विज्ञान जो है हम भी उसका प्रयोग करते हैं और वह सफल रहती है तभी हम उसको लागू करते हैं। कोई भी नई नीति हो उसको हम पहले प्रयोग करते हैं, प्रयोगशाला हमारा पूरा संसार है और जब वह सफल रहता है तभी हम उसको लागू करते हैं। अगला हमारा कारण है अध्ययन सामग्री की प्रकृति में स्थायित्व एवं एकरूपता। राजनीति शास्त्र में तथ्यों के विषयों में पर्याप्त एकता पाई जाती है। यदि एकता की कुछ कमी है तो यह विषय की वैज्ञानिकता का अभाव नहीं है, बल्कि मानव की प्रकृति में बदलाव है। लेकिन जैसा ब्राइस कहते हैं, मानव प्रकृति की प्रवृत्तियों में एकरूपता तथा समानता होती है और जिसकी सहायता से हमें यह पता चलता है कि एक ही कारणों से प्रभावित होकर मनुष्य बहुधा एक ही प्रकार के कार्य करता है और कार्यों का वर्गीकरण किया जा सकता है। इन्हें संबंधित श्रृंखलाबद्ध कर परिणाम निकाले जा सकते हैं। अगला हमारा कारण, अगला विद्वानों का कारण कि जो विज्ञान मानते हैं वह देते हैं कि कार्य और कारण से पारस्परिक संबंध। राजनीति शास्त्र में भी निश्चित नियम और परिणाम होते हैं। ये नियम और परिणाम प्रवृत्तियों के सूचक होते हैं।
जब हम कहते हैं कि असमानता से क्रांतियां होती हैं, प्रजातंत्र अच्छी सरकार है, मताधिकार से राजनैतिक चेतना आती है, तब सापेक्षिक रूप से ये परिणाम सही हैं। हम सामाजिक शास्त्रों में भौतिक शास्त्र की निश्चितता की आशा नहीं कर सकते हैं। और हमारा अगला और अंतिम उन्होंने कारण बताया है, भविष्यवाणी की क्षमता भी राजनीति शास्त्र में, राजनीति विज्ञान में है। उन्होंने कहा है कि राजनीति शास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है। यह उसी अर्थ में विज्ञान है जिस अर्थ में अर्थशास्त्र, नीतिशास्त्र या समाजशास्त्र विज्ञान है। समाजशास्त्र का विषय मनुष्य है, जिसका आचरण निर्जीव वस्तुओं से भिन्न होता है। यद्यप भौतिक शास्त्रों की तरह निश्चित परिणाम और भविष्यवाणी नहीं कर सकता, तथापि इतना तो निश्चित है कि इस विषय में भी भविष्यवाणी संभव है, चाहे वह भविष्यवाणी सदा ही सत्य न हो। फाइनर के शब्दों में हम निश्चिततापूर्वक भविष्यवाणी नहीं कर सकते, परंतु संभावनाएं तो व्यक्त कर ही सकते हैं। आगे हम देखेंगे, इस प्रकार राजनीति शास्त्र भौतिक तथा रसायन शास्त्र की भांति सुनिश्चित न होने की वजह पर भी विज्ञान कहलाने का अधिकार रखता है, पर राज्य तथा शासन से संबंधित व्यापारों का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। राजनैतिक तथ्यों का वैज्ञानिक पर्यवेक्षण करके उनका पारस्परिक संबंध स्थापित करता है और फिर उनका क्रमबद्ध वर्गीकरण करता है, इसलिए यह विज्ञान है। राजनीति शास्त्र जो है वह एक विज्ञान है, अंततः विद्वानों ने सिद्ध कर दिया और वह एक विज्ञान के रूप में स्थापित भी किया गया। हमने राजनीति विज्ञान देखा, परिभाषा, उत्पत्ति, उसके क्षेत्र, उसकी प्रकृति और राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानने वाले विद्वानों के तर्क, राजनीति विज्ञान को विज्ञान न मानने वाले, कला मानने वाले विद्वानों के भी तर्क हमने देखे। इस प्रकार हमारा यह चैप्टर होता है समाप्त। नेक्स्ट चैप्टर आपका जल्द ही आएगा। चैनल पर बने रहें, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, दोस्तों के पास शेयर करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करके जो भी ना आपको समझ में आया हो पूछें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।